टू थ्री नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस lecture में। आज एक पुनरारंभ के साथ हम आए हैं आपके बीच और आज बाबा तुलसीदास का जो चैप्टर है आपकी किताब में, उसको आज हम शॉर्ट में समझेंगे। बाबा तुलसीदास ने जो दो खंडों के अंतर्गत अपना पाठ लिखा है, पहले वो चर्चा करते हैं किसकी? कवितावली की। किसकी चर्चा करते हैं? कवितावली की। और फिर तुलसीदास जी चर्चा करते हैं लक्ष्मण मूर्छा लक्ष्मण मूर्छा और राम विलाप। किसकी? लक्ष्मण मूर्छा और राम विलाप की। कवितावली में क्या बताया गया है कि उस समय की बात है, तुलसीदास का जन्म 1532 में बांदा उत्तर प्रदेश में हुआ था। <coughs> तो बात लगभग सोलहवीं शताब्दी की है, है तो उस समय भारत पर कुछ आक्रमणकारियों का राज चल रहा था, आक्रांताओं का राज चल रहा था। तो क्या समस्याएँ जो थीं, बेकारी की, बेरोजगारी की, भुखमरी की, गरीबी की, कैसी कैसी तमाम समस्याओं से लोग जूझ रहे थे उस समय। उस समय उनके गाँव के जो लोग थे तमाम समस्याओं का सामना कर रहे थे। उन्हीं समस्याओं के बारे में बताया गया है पहले कवितावली के माध्यम से कि क्या समस्याएँ थीं और कैसे उनको परेशानियाँ झेलनी पड़ रही थीं। दूसरे, लक्ष्मण और मूर्छा और राम विलाप को मैं आपको याद रखना है कि ये कहाँ से लिया गया है, ये कहाँ से लिया गया है, लक्ष्मण मूर्छा और राम विलाप कहाँ से लिया गया है? श्री रामचरितमानस के लंका कांड से। कहाँ से? श्री रामचरित मानस के लंका कांड से। भगवान राम जो हैं बड़े ही अलौकिक हैं, बड़े ही अद्भुत हैं। भगवान राम की महिमा जो है बड़ी ही न्यारी है। भगवान राम चूँकि एक साधारण व्यक्ति तो नहीं थे, उनको मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री रामचंद्र जी इसीलिए कहा जाता है क्योंकि उन्होंने मानव का अवतार लेकर के भी तमाम ऐसे दिव्य कार्य किए जिनके माध्यम से मानवों को गुणता के उच्चतम शिखरों वाले संदेश दिए। तमाम बातें बताने का प्रयास इस संसार को किया भगवान श्री रामचंद्र जी ने। भगवान राम ने लक्ष्मण को अपना सहोदर भाई बताया है पाठ में, और सहोदर भाई का अर्थ होता है एक ही मां के कोख से जन्मे दो पुत्र सहोदर भाई होते हैं। परंतु लक्ष्मण की मां और थी और भगवान राम की मां जो थी वो और थी, लेकिन उसके बावजूद सहोदर भाई बताया है क्योंकि राम जो थे वो अद्भुत थे, वो अलग थे, वो सामान्य मानवों जैसे नहीं थे। अगर सामान्य होते तो राम का व्यवहार भी सामान्य होता।
लक्ष्मण मूर्छा और राम विलाप के अंतर्गत शुरुआत में जो चर्चा मिलती है, उसमें बताते हैं कि जब हनुमान जी तमाम प्रशंसा करते थे, हनुमान जी से प्रशंसा करते थे भरत की भगवान राम, और भरत से हनुमान जी की प्रशंसा करते थे, तो दोनों में एक दूसरे के प्रति भेंट वार्तालाप की काफ़ी इच्छा थी। तो जब हनुमान जी बूटी लेकर के आ रहे थे तो बीच में भरत एक तीर का निशाना साधते हैं और हनुमान जी वहीं पर मूर्छित होकर या कैसे भी कहें गिर पड़ते हैं और वहाँ से उनका एक पैर जो है वो अपंग हो जाता है। लेकिन इसके बावजूद भरत बाहुबल सील गुण प्रभुपद प्रीति अपार, मनमा जात सराहत पुनि पुनि पवन कुमार। भरत को प्रणाम करके चलते हैं, भरत के गुणों की प्रशंसा करते हुए चलते हैं। आपको अगर कोई अपने पिस्टल की नोक से गोली मार दे या आपको एक लाठी दे दे या आपकी तरफ़ कोई भी वार करने का प्रयास करे तो आप सबसे पहले ये कहेंगे कि कोतवाली चलिए हमारे साथ, मैं एफआईआर करूँगा आपके खिलाफ, आप कितने भी खास बने रहिए मेरे, आपने तो मुझे जीवन भर के लिए अपंग बना दिया ना। लेकिन हनुमान इसीलिए भगवान हैं, राम इसीलिए भगवान हैं, वो विशेष हैं। एक चौदह साल का लड़का जिसको दुनिया के सबसे बड़े राज्य का राजा बनाया जाना हो, सबसे बड़ी डायनेस्टी का किंग बनाया जाना हो, उसको एक दिन उसके पिता अचानक से आकर के एक प्रेस रिलीज करवाएँ कि बेटा you will not be king from from now, तुमको अब राजा या किंग नहीं बनाया जाएगा, बल्कि तुमको वनवास जाना होगा चौदह वर्षों के लिए। समझिए कि अगर कोई और व्यक्ति होता तो सबसे पहले उसका जवाब ये होता कि पिताजी I want to go to court now. वो कोर्ट में जाकर के अपनी अपील करता कि यार मुझे तो राजा बनाया जाना था। वो उस समय राजा बनने की योग्यता भी बड़े भाई के पास होती थी। लेकिन राम इसीलिए राम है, हनुमान इसीलिए हनुमान है क्योंकि क्योंकि वे विशेष हैं, क्योंकि वे अलग हैं, सामान्य लोगों से भिन्न हैं। रामचरितमानस के लंका कांड से लक्ष्मण मूर्छा और राम विलाप का सृजन किया गया है, उसी की आज हम चर्चा करेंगे थोड़ी व्यापकता में, थोड़ी सी चीज़ों को समझेंगे कि क्या कुछ आपके एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। तमाम बातें जो अभी बता रहे थे वो तो एक पाठ की छुअन के लिए थी, ताकि पाठ को स्पर्श कर सकें कि पाठ कहना क्या चाहता है, उस बात को आप समझ सकें। लेकिन अब हम जिसकी चर्चा करेंगे वो वे चीज़ें होंगी जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी इंपॉर्टेंट जो सिलेबस या कंटेंट कह सकते हैं, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है आपके पेपर के लिए, आपके मध्य प्रदेश बोर्ड के 2024 के प्रश्न पत्र के लिए जो महत्वपूर्ण हो जाता है, आज उनकी चर्चाएँ करेंगे। अब हम देखते हैं सीधे सीधे जाकर के। पहले तो अगर तुम तुम तुमने मुझसे इस पाठ का कहा तो कुछ एक समस्याएँ बोलिए कि जहाँ तुमको समस्या आई इस पाठ में, पहले उसका निदान, उसके बाद हम अपने तर, अपने तरीके से चलेंगे। जल्दी बोलो। लैंग्वेज डिफिकल्ट ओके, इसके अलावा किसी लाइन विशेष में समस्या? लाइन विशेष में कोई समस्या नहीं। लैंग्वेज थोड़ी टिपिकल है, जैसे कवितावली को ही आप उठाते हैं तो सबसे पहले ही किसी भी किसान को बने के भिखारी बाट चाकर चपल नट चोर चार चेट की पेट को पड़त गुण गड़त चढ़त गिरी, है ना? अहन गहन अखेट की बीच में कुछ लाइन आती है, याद नहीं आ रही एग्जैक्टली, ठीक है ना? ऊंचे नीचे करम धर्म अधर्म कर पेट ही को पचत बेचत बेटा बेट की, तुलसी बुझाए एक राम घन श्याम ही सो, आग बड़े बागते बड़ी है आग पेट की। किस भी किसान कुल बनिक भिखारी भाट, किस भी अर्थात किस भी का मतलब क्या है? धंधा। किसान, किसान कुल अर्थात किसान का परिवार, बनिक अर्थात बनिया व्यापार करने वाला, भिखारी अर्थात भीख मांगने वाला, भाट अर्थात राजाओं की प्रशंसा करने वाला, भिखारी भाट, चाकर अर्थात नौकर, चपल अर्थात चालाकियां करने वाले चापलूस लोग, चंचल चापलूस कह सकते हो, चपल नट, नट जानते होगे क्या होता है, चोर चार, चोर लोग जो हैं, चेटकी अर्थात बाजीगर, इन सबकी हालत क्या है? चाकर चपल नट चोर चार चेट की, फिर क्या लिखा है? किसबी किसान कुल बनिक भिखारी भाट चाकर चपल नट चोर चार चेट की पेट ही को पचत, फिर क्या लिखा है बताओ तो? चोर चार चेट की। आ, इसके बाद किसबी किसान कुल बनिक भिखारी भाट चाकर चपल नट चोर चार चेट की। आ, इसके बाद अगली लाइन जो है वो मैं देख लेता हूँ एक बार गूगल में। अगर आपको पूछने वाले हो तो उसका पहले क्या करना चाहिए, बुक तो लेके आना चाहिए ना। चोर चार चेट की, फिर लिखा है तुम्हारा कि चाकर चपल नट चोर चार चेट की पेट को पड़त गुण गड़त चढ़त गिरी। सबको किसकी पड़ी है? पेट की पड़ी है इन सबको। किस भी है किसान कुल बनिक भिखारी भाट, ये सब लोगों के एक ही समस्या है, सबको पेट की पड़ी है। क्या पड़ी है? कि अपना पेट भर जाए, पेट ही को, पेट को पड़त गुण गड़त, और सब लोग अपने गुणों का विकास करने में लगे हैं। चढ़त गिरी यानी कि इवन दो पहाड़ चढ़ने को तैयार हैं अपनी पेट की भूख बुझाने के लिए। अटत गहन गन अहन अखेट की, यानी कि गहरे गहरे वनों को भी अटने के लिए, गहरे गहरे वनों में जाकर के आखेटक शिकार करने के लिए भी तैयार हैं। अहन अखेट की ऊंचे नीचे करम धर्म अधर्म करे पेट ही को पचत बेचत बेटा बेट की। ऊंचे नीचे कर्म धर्म अधर्म सब कुछ करने को तैयार हैं पेट की भूख बुझाने के लिए, इवन दो कि अपने बेटा बेटियों को बेचने के लिए भी तैयार हैं। तुलसी बुझाए एक राम घन श्याम हीते आग बड़े बागते बड़ी है आग पेट की। तुलसी कहते हैं कि केवल और केवल राम नाम रूपी घनश्याम अर्थात राम नाम रूपी बारिश ही एकमात्र ऐसा समाधान है जो कि इस पेट की आग को बुझा सकता है। और ये पेट की जो आग है ना, ये बड़वाग्नि यानी समुद्र की आग से भी ज्यादा भयंकर है। ठीक है, अगले स्टैंजा में कहते हैं कि खेती ना किसान को भिखारी को ना भीख वली, खेती ना किसान को भिखारी को ना भीख वली, बनिक को बनिज न चाकरों को चाकरी, जीविका विहीन लोग सीधमान सोच बस कहें एक एक न सो कहाँ जाई का करी। ठीक है ना? वेदहु पुराण कही लोकहु विलोकियत, साकरें सबे पे राम रावरें कृपा करी, दारिद दसानन दबाई दुनी दीन बंधु, दुरित दहन देख तुलसी हाहा करी। अर्थात खेती ना किसान को, किसान के लिए खेती नहीं है करने को, भिखारी को ना भीख बली, भिखारी को भीख नहीं मिल पा रही, बनिक को बनिज यानी कि बनिया को व्यापार नहीं मिल पा रहा, ना चाकर को चाकरी, नौकर को नौकरी नहीं मिल पा रही। जीविका विहीन लोग सीधमान सोच बस, जीविका यानी कि अपने रोजगार से विहीन जो हो गए हैं लोग, जिनके पास रोजगार नहीं है, सीधमान सोच बस, वो सीधे लोग जो हैं, पीड़ित लोग जो हैं, वो सोचते हैं, क्या सोचते हैं सिर्फ कि सीधमान सोच बस कहें एक एक अंश कहाँ जाए क्या करें, एक दूसरे से कहते हैं कि कहाँ जाएं और क्या करें, कहाँ जाएं क्या करी। और वेदहु पुराण कही लोकहु विलोकियत, वेद पुराणों को भी देख लिया, संसार में भी अवलोकन करके देख लिया। सांकरें सबे पे राम रावरें कृपा करी, हे राम सब पर सांकरें पड़ी हुई हैं, यानी कि सब जो हैं बंधे से हुए हैं। रावरें, रावरें अर्थात तुम्हारी, सबको तुम्हारी कृपा की जरूरत है। रावरें कृपा करी, दारिद दसानन दबाई दुनी दीन बंधु, दरिद्रता रूपी दसानन अर्थात रावण ने इस दुनिया को दबा रखा है। दुरित दहन देख, इस जलती तपती हालत को दुनिया की को देख करके तुलसीदास हाहाकार करते हैं, यानी तुलसी को हाय तौबा करने की स्थिति आ जाती है। अगले स्टेंजा में कहा गया है कि धूत कहो अवधूत कहो रजपूत कहो जुलहा कहो कोहू, काहू की बेटी सो बेटा न ब्याहव, काहू की जात बिगार न सो, तुलसी सरनाम गुलाम है राम को जाको रुचे सो कहे कछु ओ, मांगे के खाए वो मसीत को सोएवो, लेवे को एक न देवे को दो। यानी कि चाहे मुझे धूत कहो, संसार में लिप्त कहो, या फिर अवधूत कहो, संसार से ऊपर उठा हुआ सन्यासी कहो, रजपूत कहो, चाहे मुझे युद्ध लड़ने वाला कहो, चाहे जोलहा कहो, है ना। काहू, फिर क्या लिखा है, रजपूत कहो जुलहा कहो को, काहू की बेटी से बेटा ना ब्याह, मुझे किसी की बेटी से अपने बेटे का विवाह नहीं करना, ना मुझे किसी से कोई खास ताल्लुकात ना मतलब, बेटा ना ब्याह जाको रुचे से, आ, काहू की बेटी से बेटा ना ब्याह, काहू की जात बिगाड़ना सो, मुझे किसी की जाति भी नहीं बिगाड़नी है, ठीक है ना, यानी कि किसी के काम में मुझे कोई दखल नहीं देना है, ठीक है। फिर कहते हैं कि तुलसी सरनाम गुलाम है राम को, तुलसी जो नाम है ना ये राम का गुलाम है। जाको रुचे से कहे कछु, जिसको जो रुचि आए वो वो मेरे बारे में कह सकता है, ठीक है ना। I have no command, I have no comment about those guys. तो जाको रुचे सो कहे कछु ओ, मांगे के खाए वो, यानी कि मेरा तो मांग के खाना है, मस्जिद को सोए वो, मस्जिद में सोता हूँ, लेवे को एक ना देवे को ना किसी से एक लेना ना किसी को दो देना। तो ये तो तुम्हारा ये हो गया। अब कुछ में तुम्हारा जो नेक्स्ट है ना, क्या नाम है उसका, लक्ष्मण मूर्छा राम विलाप, उसके बारे में कुछ चीजें लिख दे, लिख दे रहा हूँ, की पॉइंट्स, ठीक है। पहले तो लिया कहाँ से गया है, उद्धृत कहाँ से है, कहाँ से है, लंका कांड से। लंका कांड किसका, रामचरितमानस का।
ठीक है? अब देखो, लक्ष्मण को क्या बताया है? सहोदर भाई। छंद कौन कौन से है इसमें? दोहा और चौपाई। दोहा चौपाई लिखा है तो इसके बारे में याद रख लो कि दोहा का उल्टा क्या होता है? सोरठा। चौपाई किसे कहते हैं? चालीस छंदों, चालीस शब्दों वाला छंद, है ना? चालीस शब्दों वाला छंद, ठीक है? लक्ष्मण को सहोदर भाई माना है, ठीक है? और कुछ एक देखो कि संसार में क्या चीज़ें पुनः मिल सकती हैं। क्या चीज़ें संसार में दोबारा मिल सकती हैं? सुत, वित्त, नारी, भवन, परिवार, यानी कि सुत अर्थात पुत्र, वित्त अर्थात धन, नारी अर्थात स्त्री, भवन अर्थात घर और परिवार यानी परिवार। ये चीज़ें संसार में दोबारा मिल जाती हैं। ठीक है, कुछ चीज़ों के अर्थ देखो, विपिन का अर्थ है जंगल, हिम का अर्थ है बर्फ़, आतप का अर्थ है धूप। ठीक है, इसके अलावा ये हो गया तुम्हारा। इसके बाद लक्ष्मण जो हैं, अपनी माँ के अकेले पुत्र थे, अपनी माँ के अकेले पुत्र थे। ठीक है, लक्ष्मण कौन थे अपनी माँ के? अकेले पुत्र थे। ये चीज़ें बता दी मैंने। और ये कुछ की पॉइंट्स हैं। व्याख्या जो है, संभावना है कि अगर आएगी तो लक्ष्मण मूर्छा राम मिलाप से नहीं आएगी। किससे आएगी? कवितावली से आएगी। ये वाला चैप्टर। तो दिक्कत कहाँ आती है?
नहीं मैंने इसको मतलब जो आपने पढ़ाया ना।
अच्छा आई नहीं थी। तो अब
इसलिए मैंने घर पे।
चलो चलो, ये ये समझ में आ गया कवितावली। आगे का देख लेना। चलो ठीक है। तो थैंक यू सो मच. ये थोड़ा एक ट्रायल था छोटा सा, इसके बाद आगे वीडियोस आते रहेंगे आपके बीच। So many many thanks to all. बंद कर दो वीडियो। <laughs>